हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है हम बेस्ट प्रोड़क्स बनाएंगे अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे सप्लाइच चेन को और आधुनिक बनाएंगे ये हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे साथियो मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दिन देखे हैं हर तरफ सिर्फ सिर्फ मलबा ही मलबा सब कुछ द्वस्त हो गया था ऐसा लगता था मनो कच्छ मौत की चादर ओड़कर सो गया हो उस परिस्तिति में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हालत बदल पाएंगे लेकिन देखते ही देखते कच उठ खड़ा हुआ कच चल पड़ा कच बढ़ चला यही हम भारतियों की संकल परशक्ति है हम ठान लें तो कोई लक्ष असंभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संकल परशक्ति ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की यह भगवे इमारत पांच पीलर्स पर खड़ी होगी पहला पीलर इकोनोमी एक ऐसी एकोनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकी कौन्टम जंप लाए दूसरा पिलर इन्फास्ट्रक्शर एक ऐसा इन्फास्ट्रक्शर जो आदुनिक भारत की पहचान बने तीसरा पिलर हमारी सिस्टिम एक ऐसा सिस्टम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकी 21 सदी के सपनों को साकार करने वाली टेकनोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो चौधा पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी हमारी ताकत है आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है पांच्वा पिलर डिमांड हमारी अर्थे ववस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी क्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुष है देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्त होना जरूरी है हमारी सप्लाइचेंड हमारी आपूर्ती की उस व्यवस्था को हम मजबूत करेंगे जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो